हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, वेलकम है testpaperlive classes में। और आज अपन डिस्कस करने वाले हैं एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Pancreatitis. आज जैसा कि आप देख पा रहे हैं Pancreatitis क्या होता है, एक प्रकार से इन्फ्लामेशन होता है किसका, पेनक्रियाज का। पेनक्रियाज का इन्फ्लामेशन जो होता है वो Pancreatitis होता है। ये दो प्रकार से हो सकता है, इसकी दो फॉर्म होती है, एक तो अचानक से होता है और एक धीरे धीरे प्रोग्रेस करके होता है। तो इसके आधार पर इसको दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। पहला है एक्यूट Pancreatitis, यानी कि ये सडनली होगा, अचानक वाली कंडीशन में होगा, जो अचानक से इन्फेक्शन होता है, इन्फ्लामेशन होता है, वो एक्यूट इन्फ्लामेशन कहलाएगा। जैसा कि इमेज में आप देख पा रहे होंगे, एक्यूट इन्फ्लामेशन के अंदर पेनक्रियाज यहाँ पर अफेक्ट हो रही है। इसी तरह आगे अगर अपन चलते हैं तो ये किसके कारण होता है, पॉजिटिव इसका अकरेंस अगर, अगर अपन देखते हैं तो ये किसके कारण होता है, स्टोन फॉर्मेशन के कारण, विशेषकर किसके अंदर, गोल ब्लेडर के अंदर। बिलियरी सिस्टम के अंदर यदि यहाँ पर गोल स्टोन यदि अपने को देखने को मिलती है, जिसको अपन कोलीलिथियासिस के नाम से अपन जानते हैं, ये क्या होता है, इसका मेन मुख्य कारण होता है एक्यूट Pancreatitis का, ठीक है। इसी प्रकार से आगे अपन चलते हैं, दूसरा जो टाइप होता है वो होता है क्रोनिक Pancreatitis. क्रोनिक Pancreatitis के अंदर क्या होता है, यदि पेनक्रियाज का रिकरेंट इंफेक्शन हो, बार बार इंफेक्शन हो, चाहे वो किसी भी वजह से हो सकता है, इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन recurrent inflammation of the pancreas it is known as chronic pancreatitis, ठीक है। तो यहां पर बार बार रिकरेंटली हो रहा है, मेनली कॉज्ड बाय अल्कोहलिज्म। ऐसे पर्सन, ऐसे लोग जो ज्यादातर अल्कोहल का सेवन करते हैं, अल्कोहलिज्म वाले पेशेंट जो होते हैं उनके अंदर क्रोनिक Pancreatitis के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो मुख्य कारण से यहाँ पर दो चीजें अपने सामने आती है, एक तो एक्यूट Pancreatitis जिसका मुख्य कारण क्या होता है, कोलीलिथियासिस, दूसरा होता है क्रोनिक Pancreatitis जिसका मुख्य कारण होता है अल्कोहलिज्म। तो दोनों अलग-अलग क्वेश्चन बनते हैं, इसके अलग-अलग पॉइंट है, ठीक है। इसी प्रकार आगे अपन चलते हैं जहां पर अपन देखते हैं इटियोलॉजी एंड रिस्क फैक्टर क्या-क्या हो सकते हैं। इटियोलॉजी इसके कारण क्या-क्या होते हैं जिसके अंदर अपन देख रहे हैं कोलीलिथियासिस यानी कि गोल स्टोन हो गया है जो कारण बनता है एक्यूट Pancreatitis का। अल्कोहलिज्म यदि है, जो लोग अल्कोहल का ज्यादा सेवन करते हैं, कंटिन्यूसली सेवन करते हैं, वो उनके अंदर क्रोनिक Pancreatitis की कंडीशन डेवलप हो सकती है। इसी प्रकार से अपन देखते हैं इन्फेक्शन ऑफ पेनक्रियाज, पेनक्रियाज का इन्फेक्शन हो सकता है, ये भी एक प्रकार से कारण हो सकता है Pancreatitis का, ठीक है। यदि कोई भी इंजरी हो गई, ट्रोमा हो गया, या फिर आपने देखा होगा कई सारी गैस्ट्रिक सर्जरीज ऐसी होती है जिसके बाद में पेनक्रियाज का इन्फ्लामेशन अपने को देखने को मिलता है, ठीक है। एब्डोमिनल से संबंधित जितनी भी सर्जरीज होती है उसके बाद में अपने को पेनक्रियाज का इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है कई बार, तो आफ्टर गैस्ट्रिक सर्जरी ये हो सकता है, ये रिस्क फैक्टर में आता है।
आगे अपन देखते हैं पेनक्रियाटिक डक्ट ऑब्स्ट्रक्शन। यदि पेनक्रियाटिक डक्ट जो होती है उसके अंदर किसी प्रकार का ब्लॉकेज आ गया हो, ऑब्स्ट्रक्ट हो गई हो, ठीक है, जिसके कारण से बिलियरी सिस्टम पूरे तरीके से प्रॉपर वर्क नहीं कर पा रहा है, इसके कारण से इन्फ्लामेशन हो सकता है। हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल के कारण हो सकता है, यदि हाई फैटी डाइट है उसके कारण भी ये हो सकता है। ये सारे के सारे क्या होते हैं, रिस्क फैक्टर होते हैं। नेक्स्ट आगे अपन बात करते हैं इन सभी के कारण पेशेंट के अंदर क्या क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस, क्या क्या लक्षण, क्या क्या साइन सिम्टम अपने को देखने को मिल सकते हैं, उनकी बातें करेंगे। सबसे पहले है सीवियर एक्यूट एब्डोमिनल पेन। अचानक से बहुत सीवियर एब्डोमिनल पेन होगा लेफ्ट क्वाड्रेंट के अंदर, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट के अंदर, यहां पर बहुत ही खतरनाक एब्डोमिनल पेन होगा, अचानक से होगा, सीवियर की सीवियरिटी के साथ होगा और ये सीवियरिटी धीरे धीरे क्या बढ़ती जाती है। आगे अपन बात करते हैं, ये इसका पहचानने का सबसे बढ़िया तरीका है कि यहाँ पर ये Pancreatitis का दर्द है या फिर और किसी गेस्ट, या कई बार क्या होता है गैस्ट्रिक दर्द भी होता है, गैस्ट्रिक पेन भी होता है, ठीक है, गैस की वजह से भी हो जाता है। तो ये इसका पहचानने का तरीका है, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट के अंदर होता है। नेक्स्ट है रिजिड बोर्ड लाइक एब्डोमेन अपने को देखने को मिलता है, ठीक है, कठोर हो जाता है। एनोरेक्सिया, नोजिया, वोमिटिंग, ये सब कुछ अपने को देखने को मिलता है। इसके अलावा जॉन्डिस में भी प्रेजेंट, ठीक है, पेशेंट के अंदर जॉन्डिस भी अपने को देखने को मिल सकता है, हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते लेकिन हाँ हो सकता है। इसके अलावा हाइपरग्लाइसेमिया यहाँ पर प्रेजेंट हो सकता है, फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस अपने को देखने को मिल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे अपन बात करते हैं कौन कौन से डायग्नोस्टिक मेजरमेंट यहाँ पर अपन कर सकते हैं। Very very important diagnostic measurement के अंदर अपन जब बात करते हैं कि इसके टेस्ट क्या क्या हो सकते हैं, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, शुरुआत से शुरू करते हैं, तो सबसे पहले हिस्ट्री लेते हैं अपन। पेशेंट से पूछते हैं क्या आप अल्कोहल लेते हो, कितने समय से लेते हो, कब कब लेते हो, सारा सब कुछ कंप्लीट अपन हिस्ट्री लेंगे, क्योंकि अल्कोहलिज्म क्या करता है, क्रोनिक Pancreatitis का कारण बनता है। तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अल्कोहल का यहाँ पर हिस्ट्री लेंगे, उसके बाद में स्टोन का, कोई स्टोन तो नहीं है, गोल स्टोन तो नहीं है, कोई ऑपरेशन तो नहीं करवाया आपने, वो सारा का सारा सब कुछ यहाँ पर हिस्ट्री लेने वाले हैं। फिर अपन क्या करने वाले हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन करने वाले हैं। और फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाने वाला यही है कि कुलेन साइंस और टर्नर साइंस आपको कौन सी बीमारी के अंदर देखने को मिलते हैं। ये दोनों साइन जो है Pancreatitis के अंदर अपने को देखने को मिलते हैं। कुलेन साइन का मतलब क्या होता है, ये रहा कुलेन साइन, जिसके अंदर अपन देखते हैं कि पैरा अम्बिलिकल यानी कि अम्बिलिकल एरिया के चारों तरफ अपने को क्या देखने को मिलता है, ब्लू डिस्कलरेशन अपने को देखने को मिलता है। कह सकते हैं blue discoloration in the para umbilical area. इसी प्रकार से टर्नर साइन जो होता है वो साइन अपने को फ्लैंक रीजन के अंदर अपने को देखने को मिलता है। जो फ्लैंक रीजन होता है उसके अंदर अपने को ब्लू डिस्कलरेशन अपने को देखने को मिलता है, इसी को ही अपन टर्नर साइन कहते हैं। यह भी एक पहचानने का तरीका होता है कि Pancreatitis हुआ है कि नहीं हुआ है।
ब्लड टेस्ट भी करवा सकते हैं। ब्लड टेस्ट के अंदर सीरम एमाइलेज लाइपेज करवाएंगे तो ये बढ़ा हुआ मिलेगा। इसके अलावा ब्लड शुगर अपन करवाएंगे तो ये बढ़ा हुआ मिलेगा। सीबीसी करवाएंगे तो इसके अंदर टोटल ल्यूकोसाइट काउंट बढ़े हुए मिलेंगे इन्फ्लामेशन के कारण। एलएफटी लीवर फंक्शन टेस्ट यहाँ पर अपन करवा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर यूएसजी अल्ट्रासोनोग्राफी अपन यहाँ पर करवा सकते हैं, सीटी स्कैन करवा सकते हैं पेनक्रियाज को देखने के लिए। हेड ऑफ द पेनक्रियाज यहाँ पर इसके द्वारा देखा जाता है मेनली, ठीक है। यूरिन एनालिसिस यहाँ पर अपन करवा सकते हैं जिसके अंदर एमाइलेज लाइपेज ये बढ़े हुए यहाँ पर अपने को मिलने वाले हैं। स्टूल एग्जामिनेशन करवा सकते हैं। स्टूल एग्जामिनेशन के अंदर अपने को फॉल स्मेल वहां पर अपने को देखने को मिलता है। स्टेटोरिया जिसको अपन बोलते हैं, क्योंकि हाई फैटी डाइट पेशेंट ले रहा है जिसके कारण से स्टूल के अंदर फैट अनडाइजेस्टेड फैट रहेगा जिसके कारण से फॉल स्मेल आएगा, ठीक है। स्टेटोरिया इसको अपन बोलते हैं, फैट इन स्टूल यहाँ पर ये होता है, ठीक है। इसी प्रकार से इसका जब अपन मैनेजमेंट करते हैं तो मैनेजमेंट के अंदर अपने को क्या क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले पेशेंट को अपन <coughs> एनबीएम रखेंगे, कुछ भी नहीं खिलाएंगे पिलाएंगे, ठीक है। इसके बाद में एनजी ट्यूब डालेंगे। एनजी ट्यूब डालने के बाद में उसकी सक्शनिंग करेंगे ताकि पेनक्रियाज को कम से कम स्टिमुलेशन मिले और उसको नोजिया वॉमिटिंग कम से कम हो। लो फैट डाइट यहाँ पर अपन रखेंगे क्योंकि हाई फैट डाइट से स्टीटोरिया वगैरह हो सकता है। हाई प्रोटीन डाइट देने वाले हैं, हाई कैलोरी डाइट यहाँ पर देने वाले हैं। इन डाइट से संबंधित जो है सवाल पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। हाई कार्बोहाइड्रेट डाइट दे सकते हैं यदि ब्लड शुगर नॉर्मल यदि अपने को मिलता है तो हाई कार्बोहाइड्रेट देंगे, वरना नॉर्मल अपन ये रखने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि ये ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाता है। अवॉइड अल्कोहल, अल्कोहल जो लेते हैं उनको बोलेंगे डिस्चार्ज के बाद में कि आपको अल्कोहल नहीं लेना है, बंद कर देना है। Complication of the pancreatitis, ten star mark point है ये। कॉम्प्लिकेशन पूछा जाता है जिसके अंदर अपने से पूछा जाएगा कि Pancreatitis का जो कॉम्प्लिकेशन होगा वो क्या होता है। तो यहां से देखिएगा हाइपोवोलेमिक शॉक जो होता है वो सबसे ज्यादा सवाल पूछा जाने वाला ये पॉइंट है। सबसे ज्यादा सवाल यहां से पूछा जाता है कि Pancreatitis का कॉम्प्लिकेशन सबसे ज्यादा कौन सा देखने को मिलता है, वो होता है अपना हाइपोवोलेमिक शॉक। तो साथियों ये था अपना Pancreatitis के बारे में छोटा सा वीडियो जिसके माध्यम से अपने संपूर्ण Pancreatitis के बारे में इंफॉर्मेशन ले ली है। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो करें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें और यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.